सरोका प्रतीशत मत्तदान हो चुका है, कर्णौज में 60.28 प्रतीशत मत्त दान हुआ, इटावा में 58.33 प्रतीशत मत्त दान हुआ, फिरोजाबाद, महनपुरी, एटा, कासगंज, हाथरस, कानपूर, कानपुर्दीहाथ, और या, फरुखबाद, यह तमाम जगह, यहां आकड़े सामने आचुके आप की स्क्रीन्स पर है और सबी जगा मतदान 50% से उपर आए मैनपूरी एटा में 60% और 63% मतदान रहा है तो अच्छे खासी संक्या में इस बार वोट परे है और ऐसा माना जोरा है सबसे पहले मैं आपके साथ जुड़ना चाहूंगी पिछली बार के मुकाबले इस बार जो प्रतीशत अभी पाथ जिए तक का सामने आया क्या लगता है कितना बहतर है पिछली बार से देखिए प्रथम चरण और दितिया चरण और तृतिया चरण की जदी हम बात करें तो पिछले 2017 और 2022 की आधार पे जदी हम देखें तो उस पे एक लगभग एक प्रतिशत का पहला चरण में था और इस तरह से आप देखेंगे सेकेंड रेज में भी आपने देखा होगा ज्य और उसमें एक जो मतदान है वो उत्तर प्रिदेश में मतदान की जो भी परसेंटेज है उसमें ये कहा साथ सकता है पिछले 2017 में जैसे लोगों की सुक्ता से बहुत दारे थे इसी तरह से 2022 में भी उसी तरह से देखेंगे लेकिन ये थोड़ा सा पहले सुरवात में थोड़ की परसेंटेज प्रभावी तो हो सकता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है और जहां तक उत्तर प्रदेश की जो पहला और दूसरा तिस्या चरण में ये जो एक जो सुकता है वो कही ना कहीं एक लहर की तरह भी इंगित कर रहा है जी राजेंद्र वर्मा जी 2017 में भी चुनाव हुए और इस बार भी चुनाव हो रहा है क्या कुछ बदलाव है और जो आकड़े सामने आ रहे है पाज में तक का जो वोटिंग परसेंटेज आया तीसरे चरण का तो क्या लगता है कि कुछ बदलाव हुआ है इस बार जिनता जाद स्जागरोप पर उतसाहिद दिखी है जी लेकिंद्डेगे डिकेद दो बात आ है यह यह दिया थ चुनाव प्रसेंटेज की बात करेंगे तो मेरे इसाफ propose ब्रस आच्षघ है जी हाँ यह चुनाव प्रसेंट्टेज कसको फायदा पहुंचा सकता है तो जो सब कर लो संसंट्राइब बातर में पंधर्ड़ को नावन की वजे से यह नहीं रहा है जिस हिसाब से समाजबादी पार्टी है वो पहली बार एक एजिंडा सेट करके सुनाव लड़ी और मुद्धों पर चुनाव लड़ रही है तो जिससे नो डाउट है वो और हिंदू मुत्रिम जो धर्म बाला जो इससु है वो नहीं हो पाया तो बीजी पी का थोड़ा सा ही इससे देमेज हुआ और जो पुरानी पंशन का मुद्धा समाजवादी पार्टी ने लिया तो यह सब कुछ ऐसे मुद्धे उन्होंने सेंस्टिप जो आम जीवन से जोड़े हुए हैं इससे एक माहौल बना और मुद्धों पे चुनाव आ गया और यह अच्छा बास होती है लोकसंत्र में कि हम मुद्धों पे चुनाव लड़ते हैं तो इसमें मुझे लग रहा है कि समाजवादी पार्टी घड़बंधन जो है मुद्धों के चुनाव को रखने में और उसके अभी तक तीसरे चुनावों तक उसको करने में सपल रही है और इसमें अभी तक जो हम लोगों को दिख रहा है उसके हिसाफ से समाज़ारी पढ़ना बहुत बारी है जिस तरह से कई मुद्ध उठाए गई हैं यह बात तो सही है क्योंकि इस बार जनता भी कह रही है कि विकास के मुद्ध को लेकर इस बार वोट किया ज़ा रहा है तो डियार साहू जी मैं आपसे जाना चाहूंगी जिस तरह से ये बात कही गई है तो क्या ये सही है इस बार सपा ने ज़्यादा मुद्दे उठाएं जिस तरह से हर बार वाई-एम फैक्टर पे चुनाव लड़ती थी सपा तो क्या इससे कुछ हटके अलग करती हुए नजर आ रही है देखें जोहजार सत्रा की जुनाव आपको याद इला दे कि दोहजार सत्रा में बारा से सत्रा में भी समाजवादी पार्टी जोड के कर रहे थे और इसमें भी वही इसा कि आप विकास हमने किया इसना किया दूज़ा रही में लगास की राष्टे में किया और जो लखनों से आग्रा तक राष्टे बनाए इसके बाहुद भी एक जो है वो चुनाव हार गये तो इसी तरह से मेरे वो ही लगता है कि 2017 से 2012 में जो 5 साल का एक कारिखाल रहा उसमें भी कही ना कही ना कही लग रहा है कि कही ना कही निराज और कही जो अकांगशाओं की राजनिती जो एक अकांशियाओं की नाजनीती में जो बात करते हैं कि भी हाँ ये अच्छे जी रात से बहतर हो सकता है और बहतर होने के बाद एक सिती बढ़ सकती है उस तरह की चीजों में आज भी हमने देखा है कि एक परिवर्तन की लहर जो है वो नहीं आ पाया और सबसे महत्पूर जो बात रहे की इसमें जो प्रॉब्लम जो आज की चारी के दिखाई दे रहा है तो उसमें ये ये राजी इंतर जी आप आपने बताया कि सपाई सबार मुद्दो को उठा रही है तो बीजेपी के जो मुद्दे देखने को मिले हैं उसके बारे में क्या कहेंगे कहीं नकई बीजेपी के पास मुद्दे कुछ इसवार कम दिखे है कई नकई अपराद धर्म इन्हीं दो मुद्दों को उठाते हुए बीजेपी दिख रही है क्या कहेंगे बीजेपी का एक पॉइंट है कि जब भी वो धर्म की राजनीती जब करती है और धर्म का मुद्दा उनका सफ़ाल होता है इंडो मुद्दे माठने में कामियाब होते हैं तो बीजेपी को हमेंका एज़रा है अभी तक का जितना भी बोटन बोटिंग पैटर्न जो हम लोग जटनाओं के लिए भी किसान बहुत ज़्यादा अक्रुसेत है और जो किसान तो थे ही थे वो सीरे सीरे बीजेपी से नाराज देखे इस बार और उन्होंने बोट में भी कनवर्ट किया है जैसा की रिपोर्टे आ रही है इसके बार जो दूसरा जो और अखलेस ने बहुत जो कर्मचारियों का बहुत एक दर्ध है कि मतलब हम लोग जिन्दी की बार नौकरी करें इसके बाद भी हम हाथ में कुछ नहीं और सबस्ट निश्टा के साथ और यहां बिधायक मंत्री यदि दो दिन के लिए भी बन जाए एक अफसे के लिए बन जाए तो पूरा पैंसर जिससे कर्मचारियों एक दम से लाम बंद हो गए इसके बार उन्होंने जो फितीन सो यूनिट फिरी विजली का मुद्ध दिया और महिला सुरक्षा का और इसके बार उन्होंने खाका दिया कि हम इस तरह से डिबलप्मेंट करेंगे तो यह जो है जो लोगों को पसंद आय और इस बार बीजेटी का जो एक जो कहते हैं कि आपका उनका एक विजन था कि एक हिसाब से उस मुद्दों पर वो काम्याभी हम लोगों को अभी मुझे तो नहीं वेक्षी का दूप से दिख रही है क्योंकि वो हर जहां अभी बॉड़ी लेंग्वेज देख लें या उनकी देखनें बड़े बड़े नेटाओं की भासा जो प्रियोग हो रही है जो मुझे लग रहा है जो पर्षी मंगाल में हम लोग देख रहे थे कि इसना जादा तूतू में पर चुनावा गया व्यक्तियों पर चुनावाया तो यह नियूपी में भी देखने को मिला है लेकिन अब जो जनता भी है वो भी समझ रही है कि हम मैठार्म की राजनिती में कब तक फचे रहेंगे हमको रोटी से यह खाने के लिए इनका जो थोड़ा बहुता की गाओं चेत्र में जो प्रेक्टर काम कर रहा है बीजेपी का वो है फ्री अनाज वाला तो फ्री अनाज में भी महिना भार हम जानबरों को खेत म करने करने पोड़ती है, तो इसे भी सान एक दम से थोड़ा सा अकचिसे थे फिर कर पाया और जो खास्तों से जो किसान मुद्दे ने एक दम भूम का बनाई और एक भूम दिया सेलेक्शन को और वो अभी तक तीसरा चनल देखिए पहला कहा जाता है कि जाक लेंड में चुनाव हुआ यांट पहला दूसरा वाला जो है वो हनु यह है और तीसरा यादों लेंड में हुआ तुर्वाति यह इसमें बढ़iden को दिख रही है और बहुत अच्छी बढ़ सुआद्शिक का और इसने को पूरा आगे सेट अप और उसका फिलो थैफ हो रहा है और जो हमको लगर आगे वाले चरणों में भी गड़बंदन को फाइदा देना चाहिए बीजेपी इसलिए देखिए अपने पुराने मुद्धों को बार बार खुदेर रही है कि इस पे आजाएं लोग राष्टबाद के नाम पे आजाएं इस पे रोग प्रभावित हो जाएं लेकिन ग्रामी शित्रों में बीजेपी लग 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 शाब इस रही है हमको और कोई में मैं इसमें हाथ से पर बात नहीं कर रहा हूं कि ये पश्चिम मंगाल की आद दिला दे चुनाओ इसा भी हो सकता है कि बीजेपी तीसरे नंबर की पार्टी हो जाएं इसकी संभावना कम है अब लेकिन दूसरे नंबर पर रहना चाहिए पर लेकिन फुल मैजोर्टी में अभी दिख रहा है कि कुछ ऐसा ना हुगा आगे के चरणों में तो समाजबादी भड़ी गडवन नंब सरकार बनाने की जा रहा है सभी के द्वारा लेकिन दसमार्च को उसके नतीजे मेली जाएंगे साहु जी जस्तरहा से अभी कहा है वर्मा जी ने कि कई मुद्दे उठा के चल रहा हो जाहे पेंशन योजना हो महिला सुरक्षा का हो या फिर जो है कई अन्य मुद्दों को लेके चल रही है जबार सपा और बीजेपी के पास कई मुद्दे कम दिख रहे हैं और एक 300 यूनिट फ्री बिजली जो की दिली मॉडल से उठाया क्या है फ्री की बात जबार बहुत जादा सुनने में आई है से चुनाओ में यूपी के चुनाओ में तो क्या फ्री वाली राजनीती जबार असर करेगी क्योंकि प्रियंका गान्धी ने भी यह जो फ्री अन इस तरह से लोक्रियता और पॉपुलिजम जिसको हम लोग कहते हैं उससे एक ऐसा एक जैसे होता ना कि जो आंधों के दुनिया में आईना बेच दो हो वाली बात जुड़े सेलिंग मिरर्स इंद ब्लाइंड किंडम तो उस तरह की जो चीजे होती है उसमें कोई भी राजन जन्य सिद्धनों की जदी आप देखेंगे बात वो नहीं है बात यह कि जो आधार वुद संग्रशना है जैसे कि आप देखेंगे उन्हीं सो अस्ती में इंद्रा गांधी लोट के आई थी रोटी कपड़ा मकार आज की तारिक में भी कहीं ना कहीं रोटी जो है महत्पून है और आज की तारिक में बेटी भी महत्पून है आज की तारिक में सड़क बिजली पानी है आज की तारिक में भात्री जन्ता पाटी अब कहरें कि सड़क भी जरूरी है हवाई अड़्ा की जरूरी है और जो बिजली है वो भी बहुत जरूरी है और पानी जल जिवर्शन क करना ही करना है इसे कौन सी बड़ी बात है लेकि बात वो नहीं है अकांग्षाओं की राजनिती जो जो अगांग्षाओं की राजनिती को हाज हम लोगों ने जन्म दिया है कि शर्कार में हो जाहिए वो गणायों को महंगायों को गम करने के लिए जो मिनिममं सीजय होती है उस पर खड़े नहीं उतर पाते हैं तो वह फिर एक बंजना की भावना पहाँ होता है जिसको हम साविक बंजना की बात करते हैं सबस्क्राइब तो मैं उ Data तो मैं चुनाओ इसे अब इसकी आधार पितार्ता पर और लोगों है और रोगत की बेसी है कि राजनिती में सब्सादारी राजनिती दल को समय समय पर बदलाव की जो भावना है उससे एक लोगसंत्र मजबूत होता है तो इस तरह से कोई बदलाव हो रही है जदी कुछ रेजल्ट या जो एक तरह से अकिसान आंदुरन हो चाहे वो अकंग्षाओं की राजनिती जो अकंग्षाओं जो लोगों की बढ़ाई गई थी उसमें जो असफल रहे तो कही ना कहीं सरकार के या जो सरकार अभी है उसके पक्स पर नहीं जा सकता है तो इसलिए कोई अच्छी बात भी है और इसकी आदार पर यह कह रहे हैं कि हमने लोगों की बात करें तो मेरे को अभी भी याद है कि कल्यानिती की लोगों का अभी भी अच्छा लगता है इस तरह से बहुजन समाज पार्टे की जदी आप बात क है उसमें जदी इस तरह की जो नौकरी की बात है जोजगार की बात है पहंगाई की बात है यह सारे मुद्धे और जैसे की हमारे पुर्व बक्ता राजनिती कहें जो मौलिक बाते हैं समस्त्याय हैं उसको जदी इन लोग एक उड्रेस करने की बात कर रहे हैं तो यह अकांक मेरा यह कहना है कि इसमें चुनावती का खलक पाई जा रही है। उस पॉइंट से हमको लगना है कि यह बहतर एक कुष्टर्शन की रूप में निकाजा सकता है कि यह कहीं समब भी हो सकता है। राजेंतर जी, बीजेपी भी कई दावे वबादे करी ए, क्योंकि जैसे कि रोजगार का मुद्दा उठाया जा रहा है, तो रोजगार की बाद भी करी गई है, कि चार साल में 4 लाख रोजगार दिये, साथ में आवास योजना, पेंशन योजना, इन सब चीजों का मुद्द भी उठाया जा रहा है विकास करने की बाद भी कहीं जा रही है कि सड़के बनाई गई तो दावे बादे तो बीजेपी के तरफ से भी किये जा रहे कई कमजोर नहीं दिख रही है राम-मंदिर का मुद्दा भी उठा है तो पिशली बार योगी-मोधी लेहर नहीं तो इसका वाइदा जरूर सपाक होगा लेकिन कहीं बीजेपी भी कम टकर देती वी नज़र नहीं आरी जिस तरह से आपने कहा कि सपाक इस बार जादा फाइदा लग रहा है लेहर लग रही है क्या कहीं इस पर जो जहां तक बेरोजगारी का मुद्दा है वो बड़ा मुद्दा है और यदि आप पर अनलिसिस करें पिछले पाक साल का जो बर्तवान सरकार है तो रोजगार देने में असफ़ल रही है चाहे जिसने आंकले प्रिस्तुत करने हैं जो उटे आंकले हैं तेक है क्योंकि तो वो प्रिक्रिया भी पूरी नहीं कर पाई उन्होंने अठाराजार उसको कटडाउन करके इतना कर दिया इसके अलावा जो और जो निजी करना जो सबसे जादा हुगा देखिए आज आज हमको सीरे निजी करने प्रवावित नहीं कर रहा है तो बविस्में करेगा मेंग आज उन्होंने दर्द उठा लिया बीच में और आशा सिख्चकों को भी हम निमित करेंगे और जो आशा है जो जितने भी ग्रामिय लेवल पर काम कर नहीं है मैला है तो उनको भी हम निमित करेंगे तो ये बड़े चंग होते हैं ये बड़े लोग दोड़े होते हैं पूर कुछ नहीं होता है आपको एक्जिकुशन में भी करना पड़ेगा तो एक्जिकुशन में वीजेपी का फैले और रहा है तभी इस्टिती बन रही है आज नहीं तो वीजेपी ऑवेज से की बड़े मार्जिन से जीतती और देखे लेकर फिर भी क्योंकि हम लोग इतना को कहना पड़ेगा कोई भी पॉलिटिकल पर्टी जो फ्री वीज चलाती है प्री की घोत्राइं करती है और सब करती है इसमें कोई पर्टी को दोस नहीं हो किसी किसी गाम बचाव नहीं कर रहा है सब पार्टियों के बारे में कर रहे हैं यह एक लोग संद्र के लिए स्वा सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आप थोड़ा उसका भरभाई करने के लिए चलो अजब चुप रहा है ठीक है लेकिर वो पर्मानें सेलूशन नहीं हो सकता है इसका दिक्कत ही होती है कि यदि आप फ्री वीज जो बाट रहे हैं इसका यदि आप और किसे करना है सरकारी करने कर रहे हैं तो आप पार्टी फंड के पैसे से करिए वह नहीं रोकेगा आपको उसका क्यों इसका इंपक्त ही होता है कि जो मिडिल क्लास अपर मिडिल क्लास है जो इमांदारी से टेक्स देरा है उसके उपर टेक्स लाइवल्टी इदनी ज्यादा बढ़ रही है कि वो परे अब पांसना लसे कोई देजा से बिद्ग कर रहे हैं ऑने वजह इसके परेक्स का अपर आजा रहा है चिए कि अन उन्हीं को कि अःगर है कैसा हमी कुना आँना गांगा है तो सब कुछ तर्थ करें तो यह चीजिए जो फृवीज चलाने का है पहली बात्तों है किसी को दे अंको पर्मानें स्लूशन दीजिए विकारी बना के नहीं दखिए उनको अंदर आत्म संब्सक्राइब लिए विकारी के लिए विकारी बना के नहीं पळेगा। जिसको बीजीपी ने बड़ी स्मार्क लिए को एक बुद्दा कर दिया नौकरियां पैदा करना सरकार का काम है और सरकार अपनी पालिसियों से जंदेश करती है जिसमें इस्टेट का भी जो सरकार है उसका भी इस टेक रहता है वो भी किसी नियम कानून के दारे में बद्गे विरान बार अगना ayam उसका था भीस्टेक रहता है और करना है लेकर रोजगार में सो आरो जेको यह सकता है और जाना सफस्ता ऑातम डेचार और अज बिशबकां कब भी जोना इक और बीजेपी तो इसमें सबसे अच्छा काम करती है कि आप इतना अच्छा पहला सकें कोई भी चीज को प्रफोगेट कर सकें तो लेकिन फिर भी लोगों को इलग रहा है कि नहीं महेंगाई आई है जार में परिशानी हुई है लोगों में आसो रख्षा की भावन आई है वो से जबा प्रदर्शन भी देखा गया है इस सरकार में इसका कितना एफट बी जेपी को पड़ेगा और जिस तरह से दावे कर रही है बीजेपी सरकार की साड़े चार साल में साड़े चार लाख रोजगार दिया है विपक्ष भी इसे जूटे दावे कह रहा है तो किया इतन सरकार की जो रहे हिए हfried as the συνबétait NatASala initiator करना कि ऐक कर लिंग did not Unsura कि होता है और the government Tube होता है तो काैसे तो रबन तो जो है हम लोग बना कि हमा सरकार बनाते His और उस सरकार बनाने के बाद सरकार की जो सासन है वह गवण ini कीелов कि अधार पर तो सासन की बात करते घूट गुट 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 बहुत सारे बिपक्स इनको इसलिए घर रहे हैं कि कहा है मुंदल खंड में जो डिफेंस करिडर का प्रोजेक्ट का इप्लिमेंटेशन गया धरातल में आने का तो कही ना कही इस सबस्वाल उठाने के पीछे एक ही कारण है कि जो प्रोजेक्ट से जो परियोजनाय है उसकी धरातल में आने के बाद विश्चरता और बैदता की बात आती है अर उसमें कही ना कही सरकार को उसमें सब्सक्राइब और इसमें सवाल उठाएं और साथ ही साथिसरा जो है गोनेटालिटि वोज़ान सिक्टा की बात है एक राजनेतिक इच्छा सक्थी की बात है और उस इच्छा सक्थी में भी दिखा गया कि उत्तर प्रदेश में आज की तारिक में जितने भी विधान सवा की सदस्थे जो भी अपने छेतर में कारे कर रहे हैं जिनको अपने कारियों की आधार पे बोट मानना चाहिए ये बल लेकिन देखा जा रहा ही कि जो घार कर रहे हैं उनका अकलनी ना हो के एक एक राजनेतिक जलों तक बात हो रही है कि हम बोट किसको दे आरे वही आज कर सकते हैं ये बहीं कना को अगरिकी को एक एक इम्मेदारी है लेकिन बड़ी अनफॉर्चनेट बात है कि उसकर बदेश में या वारत में इंडिया एट सेवेंटिपाइप अमरी सिमहस्तर की बात कर रहे हैं सब कुछ हो रहा है लेकिन इंतिहारों के साथ हमारी जो आकलन में हम कहीं ना कहीं हम अपने आपको सब्सक्राइब कर रहे हैं और एक सरकार को भी हम जो उमीद करते हैं वह भी उस तरह से जबाब दही उनसे नहीं मिल पा रही है और कहीं ना कहीं चुनाओं में कहीं ना कहीं इसका आगलन होता है और उसका जो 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 कि जब अपने मत का प्रयोग करने जाता है तो उसके माइंड में एक चीज ये भी होती जाती धर्म को देखके वो अपना मत का प्रयोग करता है, भले ही मुद्दे वहाद हो, बहुत सारे विकास के मुद्दे हो, या फिर कई दावेवादे हो, लेकिन या फिर पार्टी को दे अगवाई कर रहा है उसमें कोई दोस्त नहीं है उसी से कुछ नहीं होता है प्राबलम वहां से आती है कि आप इसको कैसे करें तो उसमें हमारे समझ में ये जनता की जो नारेटिव से वो प्रस्तुत करेंगे दस मार्च में वो नारेटिव से प्रस्तुत होगा जनता की द्वारा जो की सब को सर्व मानने होगा और सभी इसमें जाएंगे लेकिन कहीं ना कहीं हम अपने राजनेतिक दलों का जो भी है वो कभी-कभी हम लोग को गुम्रहाभी करता है भाबात्मक्ताओं को काफी हद तक प्रभावित करता है हमारी इमोशन सेंटिमेंट उन सबी लेकिन जो परिपकता आना चाहिए जो मैचियोरिटी आना चाहिए लेकिन वह भी कहीं ना कहीं हमारी ये कमजोरी है और इसको हर राजनेतिक दल उसकी फाइदा उठाता है बिल्कुल राजेंटर जी बड़े बड़े दिगजों को बीजेपी ने उतारा यूपी के हर चरण में वह पहला चरण हो दूसरा चरण हो चौते चरण के लिए भी य सिंथ चौधरी ने दिया तीसे चरण में गायाब हो गए तो उने अपने पिता और चाछा को उतारना पड़े अपलेश और अपलेश नेकले अपलेश ने पिता मुलायम को उतारा शिपाल को उतारता तो सिस्चेहरे सपार 조先 और ब्ड़े कि Sylrop industria वह और अगने कर शौता न इसको हम लोगों कुछ विकार करना चाहिए कि बीजेपी पूरा अपना जो भी जितने भी संसादान है चाहिए उसका सद्यूपक करें चाहिए उसका दुरूपक करें सबका वो बखुबी राजनेती में प्योग करती है और उसके नेरेटर भी सेट होते हैं तो वो अलग बात है इसका जंता जवाब देती है रिटिमेटी प्रमाब और जहां विदान सभा चुनाओं की बाद में जाती एक बड़ा मुद्दा होता है कि इसके बाद दूसरे नंबर पर आती है कि जो लोकल आपका जो जो एमलेयर के लिए एका जो एलेक्शन लड़ रहा है उसका बिव दूसरे लगता है इसके बाद में आता जवाइक सिंपड़ करता है एक बीदान सभा चुनाओं बोड़ा रही तो लोग बिजीप के समक्रा दूसरों कि भुाइट ने जिसका इसका पाग साल में तो इसका वी उनको जब जब जवाब देते नहीं बनना आए कि भाई हमारी भी नहीं सुनी गई तो जो लोगतंत्र से समय ट्रेंड चला है जिसको नेरेटिव हम लोग बोल रहे हैं कि आप जबाब दही से बचना चाहे रहे हैं लोगतंत्र में आप अपनी जव आप लोग समसे हचते हैं कि आप चिलाते रहे हैं आपका सुनाने जाना यह देमोकरस्य के लिए सब्सक्राइब होता है जिसका दर्द होता है लोगों को यह से भाई सुनतो लो उसके अग्जुशन हो कि नहीं हो तो एक जो एरोगेंस थोड़ा सा दिखाई दिया था भी ज तो वो थोड़ा सा एक हम लोगों को जो लेकिन उसका प्रभाव यह कि पढ़े लिखे लोग या कुछ जो जो बार्ता करने जाते हैं को संगटन है तो उन में जादा प्रभाव मला आप इस्टूडेंट को एड्रेस ने किये इस्टूडेंट की प्रप्लम आपके सांसे रह चीज का एक वो तुलाई है आप नहीं हम ही सब कुछ कर रहे हैं एक स्वेंभू की जो परमपराई डिबलफ हो रही है यह थोड़ा खतरनाक है देखे मैं यहां पर बापसाब में बेचार को बचाना बड़ी चीज है और जब आप उसमें अधि आप अपने लीडर को करेंगे तो डेमोक्राशी के लिए सबसे खतरनाक होगा और रुगातक होगा और यही हमको डेमोक्राशी से बचना है हमको जवाब देही तै करनी है और जवाब देही रिस्पॉंसिमिल्टी जिसको हम लोग कह रहे हैं कि रिस्पॉंसिमिल्टी यहीं तैव होगी तो सरकार एक परनरा सबस्क्राइब है। आपने एकदम जो स्वाम बैदानिक प्रक्रिया उसका पौलन किये बिना सीरे सीरे आपने जस्केस वहीं पर न्याय सुना दिया। बोले कि यही न्याय है। यह सब चीज़ें भी कहीं आपका प्रुभाव डालती है और लोगों के मन में धर करती है यह अचिर मतलब भाई सुना नहीं आना जैसे हम लोग लग लग विशुद्याले में हैं तो मानली जी आसो सेचा नहीं कोई सरकार के पास वारता करने जाए तो सरकार सुने ही नहीं ब बोधित कर रहे थे तो उन्होंने तीन नाम जरूर लिये आजम खान का मुक्तार अंसारी काती कहमत का साथ ही उन्होंने का कि माफिया उपर लगाम लगाई हो और आगे भी लगे इसके लिए आप वोट करें सही सरकार चुने इस बात को भी उठाया साथ ही जिस तरह से लेकिन जिस तरह से हमला हुआ है और हो रहा है और अपराद को लगत अर्मुदा बनाया जारा है बीजेपी की तरफ से इन सब चीजों को देखते हुए इस चुनाओं में कितना असर पड़ेगा लेकिन चुनाओं में असर पढ़ना किसे आप मुछ नहीं असर तो है कि पूरी तो प्षित ल से हमाज जागरुक हो रहा है तो और जो मीडिया है जो भी हमारे सूचल मेडिया है उसकी से हिंसा की पिकरिया है उसमें तो धीर का क्यात THAT का रहा है लेकि वी नहीं अभी दिखाया या है और खास्तर पर इलेक्शन के समय में आप इमाजीद नहीं कर सकते हैं बहुत सारे इलेक्शन के पुराने जमाने में ज़िए आप टी इंचसान से पहले की चुनाव की प्रक्रियाव देखें के इंचा की दर बहुत कम हुआ है तो ये चुट-पुट घटना कही हुआ है उस को हम उसके बारे में हम कोई दिपनी इसले नहीं कर सकते हैं कि लेकिन जट जबी नद्ड़ा साथ का जो इस सब्सक्राइक बात करना यह कही कहीना कहीं आधार ने इस तरह की बारता देकर मेसेज देकर आप लोगों को प्रभावित करने की बात कर रहें या लोगों के अंद प्रश्ट जता रहें यह भी एक बहुत इंपॉर्टन बात है कि बार बार इसी तरह की जदी आप बात करेंगे उसक्ता है उल्टा भी पड़ जाए तो मेरा यह कहना है कि वह एक उनके लिए रानमिती भी हो सकता है और उनके लिए यह रानमिती जो है वह चुनावती के सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद राजनीती काफी गर्मा गई है हमेशा अधीक एहमत मुक्तार अंसारी इन सब का आजम खान का इनका नाम लिया जाता है और राजनीती में बड़ा कॉमन हो गया यूपी की राजनीती में तो क्या कहेंगे जिस तरह से घेरा जाता है सप को और संग्रक्षण देने की बात कही जाती अप राधियों को क्या कहेंगे देखी अपना-पना पर्शेप्शन है कोई राजनीती पार्टी बूसका दूला नहीं है जब ठीक है अब विकास दुबेखा जब आब इनकाउंकर करवाते ठोको संस्क्रिदी चलाते हैं तो उस आफिसको ठेरा हैं हम समाजवादी पठीक हो पर्टी को पहली बात दूसरी जे दिखी कभी कभी इसे सर ने विग बोला चाहिए यह कभी कभी पॉल्टिकल अपना एक पर्शेक्शन बनाने के लिए होता है सिम्पैतिक जिन करने करनी के लिए इस तरह के होता है मैं कभी भी करने के लिए पूरी अप्षीता से जाच कराना चाहिए जो हो पब उसको एक दम पूरा सजा उना चाहिए चाहा वो सक्ता पक्ष का ओँ चाहिए पुर्मावा जैसे कांड में अभी तक जाच ना हो ना उसका को रिजल्ट नहीं आना तो संदे पैदा करता है कि राजनीती के कि लिए कुछ भी कर सकती पॉलिटिकल पार्टी है किसी में एक पॉलिटिकल फायदे के लिए कोई जटनाय करती है चाहा चाहा जैसा करके उसका जवाब जनता देना जानती है और देखे ठीक है दिको सही बात है कि जिंसा कम हुई है लोगों की समझधारी आई है सबसे सब्सक्राइब करते हैं तो उसका स्वागत होना चाहिए और जहां चाहिए वह हमें बार-बार कर रहा हूंगे लिए किसी पर हमला हुआ है तो चुनावायोग क्या कर रहा है चुनावायोग संबेदाने संस्का है सरकार का किसी का इजेंड नहीं है उसको निस्पक से पर हमला करवाया क्योंकि बड़ी तरह हर रहे हैं वहां से बीजेपी कहेंगे कि इस तरह से करने लगे सरकार बनने के बाद क्या करेंगे इस सब पॉलिटिकल अपने अपने गोल होते हैं यह सब एजेंडे होते हैं जो राजनिती में आते हैं और एलेक्शन के बाद दीर- प्रभावित हो जाती है इस गुंडागर्दी से या लॉएन ओडर से लॉएन ओडर मैं जैसे शुरू में मैं जाता था कि एक समय कि कल्यान सिंगा भी बड़ा अच्छा था और कहते हैं सब्सेट से लॉएन ओडर आपको देखना रहे हैं तो बैंजी का लॉएन ओडर सब् सब्सक्राइब सब्सक्राइब काड़ा काईद तो है उसकी सुरक्षा कर MARY जहीए चाहा वह आपकी पार्टी का हो चाहा है आपकी पार्टी करना मो जहाएव की पिछार्धारण से सम्मद रख्ता हो चाहां आपकी उस्तार थारा से घूत समदेना रख्ता हो सम ans इन आप पिछले 10 सालों अब मैं खुद कहता हूँ कि बीजेपी में मन इस्वर की अटल व्यारी वास पीजी कहा करते थे कि मत भेद और मन भेद की बात कहते हैं कि मत भेद तो भई हो सकता है लेकर मन भेद नहीं होना चाहिए लेकर आप देख रहे हैं कि आपस दोस्तों दोस्तों में लड़ाई हो जा रहे हैं यह पॉलिटिकल जो आइडिलोजी की इतनी लड़ाई कभी इतनी हिंसात्मा किया इतनी जाल ऐसे भी नहीं तके अने हो गपया थो आखिए जो है दो मुष्वहा समक्राइब मुष्वह के लिए हän लोग को देल सकते हैं लोगतन्त के आही खुफशूर्ती है आपको एक अलतशानी होने तो पुफशन लोग 가OL आतमारक आप प्रश्ता से बेदेखल कर देगी और कहेंगे कि नहीं हमारी बात सुनी है ठीक है उसका प्रोसिस तोड़ा सा धिलो है लोगों को जहिलना पड़ता है कुछ करना पड़ता है लेकिन लोगतंत्र सफल होगा अल्टिमेटली भारत अभी क्योंकि परफेक्ट दिमोक्रसी की ऊपर नहीं हो रहा हूं मुझे ऐसा लग रहा है कि आप किसी एक पार्टी की तरफ ज्यादा जुकाओ रख रहे हैं हर किसी का अपनी किसी ना किसी पार्टी से कुछ ना कुछ हर पार्टी में कमिया होती है तो मैं चाहूंगी कि आप इस डिबेट को थोड़ा बैलन्स करके चलिए मैंने आप से का माफी चाहूंगे बगर आपको बुरा लगे मैं बता रहा हूं बैलन्स बना रहा हूं आपका मैं मैं केबल यह कहना चाहता हूं मैंडम कि सरकार का उस्तरदायत होता है बिल्कुल ठीक है इस तरह से इस बार यादव लैंड में वोट है आज जो चुना आज जो मतदान हुए वो कुछ धी में दिखे हैं कुछ सुस्त दिखे हैं और यादव लैंड माना जाता है और यूपी के राजनीती धर्म जाती के इर्दिगिर्द मानी जाती है तो इससे सपा को कितना फाइदा होगा क्योंकि जहां तक अखलेश यादव है और यादव जो नाम है टाइटल है यादव लैंड से जुड़ा हुआ है तो समर्थन मिलेगा लेकिन बीजेपी की जितने स्टार प्रिचारक उतारे गए है और बीएसपी भी इसी दौड में है तो क्या इस बार वोटों का बिखराव होगा क्योंकि पिशली बार तो योगी मोदी लहर थी तो उस लहर में सपा की साख कहीं खराब से हुई है तो क्या इस बार साख बच पाएगी आपको क्या लगता है साहू जी जी पत्थम और जित्या चरण की जो एक ओपिनियन होता है उस ओपिनियन से हम यह देख रहे हैं कि यह तो लहर वीहें चुनाव है और यह लहर वीहें चुनाओ में जो पास्चिमी उत्तर बडेश में और जो आपने दिखा होगा की जो सेकन्ड चैयन में आपने दिखा जिले थे और उसमें बहुत सारे पेटिशन बहुत मुस्लिम की थी तो लोगों का यह उमीड था तो कहीं न कहीं वो समाज बाती आरेलडी की पक्ष में जाने की आकलन लोग कर रहे हैं अब यह है कि तीसरे चरण में जो इस तरह से जाती अबंग जो सोसल इंजिनेरिंग जो बहंडी की बात होती थी इसी तरह से सोसल इंजिनेरिंग एक OBC में भी दिखाई दे रहा है और OBC और मुस्लिम में यह कहीं ना कहीं इविन आपने देखा होगा आज की तारिक में पहुजन समाजबादी पार्टी को पहुजन समाजबादी को भी आप दरकिनार नहीं कर सकत कि कि उनकी पास भी एक साइलेंट वोट बैंक है और वो साइलेंट वोट बैंक भी एक तरह से बहतर करने की संभावना है रखते हैं भले ही इस बार वो इस तरह से बढ़ चड़ के हिस्ता नहीं दिये हैं लेकिन कहीं न कहीं न कहीं इनको आप एक एक इग्नोर नहीं कर सकते ह पाद है कॉंग्रेस ने अपना विट्ट तयार किया है इसमें कोई दोराइए नहीं है और उन्होंने रोटी और बेटी और महेंगाई वो सारे चीजों को लेके अपनी बात रखे हैं लेकिन वह जो अस्मिता महिलाओं की अस्मिताओं को उभारने की कोशिश किया एक एक स्व के राजने से एक डल के रूप में कॉंग्रेस की जो एक एक एहम फुमिका और एक तरह से उनका जो पोट का पर जो चुनाव में उनको हिस्तेदारी बनाना ये एक स्वागत योग है तो पहने की मतलब है जो ओवी सी बेम जो यादब के बल नहीं है नॉन यादब जो भी है साथी साथ आपने देखा होगा मुस्लिम या जो जो है वो सारे जो जो है जो तो कहीं ना चाहीं एक एक समर्थन जो है पहतर उनके बिख्राएं लेकिन इसके साथ साथ भारत्य जनता पार्टी में भी बहुत सारे इसी बिरादरी है चोटे चोटे बिरादरी जो वहां पे उसर्विदेश और पथन और दिस्थियत चरण में जो भी चोटे चोटे बिरादरी के लोग हैं जो जादिया है वो भारत्य जनता पार्टी के समर्थन में भी है और इसको भी आप अंदेखा नहीं कर सकते हैं और सबसे महत्पूर्ण बात है जहां पे जो भोजन समाज पा किस तरफ जा रहा है वो एक आने वाले समय में जनता पार्टी के लूप में जो उनको जो एक रास्ता जुबारा आने का जो एक रास्ता है कही ना कहीं कड़ी चुनावती का सामना करना पड़ रहा है जी राजे इंद्र जी आप किस तरह से देखते हैं पिशली बार के जो समी करन तेज इस तरह से गडबंधन था कॉंग्रेस के पास एक सीट गई थी बीएसपी के पास एक भी सीट नहीं गई थी लेकिन इस बार कहीं न कहीं एक्टिव दिखी है मायावती वो जमीनी इस तर पर उत्र ही जनसंबाद किया जनता के बीच गई और अभी भी वो जनता को संबोधित करती रहती है और अपने मुद्दे बताती रहती है बीजे पी और सपा दोनों पर निशाना साधती रहती है तो इस बार कि समीकरन को देख क्या लगता है क्या बीएसपी कॉंग्रस इस सीट भी जीट पाएंगी या फिर बीजेपी और सपा के बीच में जो टककर है तो वही तक्सीमित रह जाएगी देखिए राजनीती में किसी को कम नहीं आखना चाहिए पहली बात और कोई भी बड़ी राजनीतिक पर्टी का अपना एक बेज बोट बैंक होता है इसके बाद जब चुनावाता है तो कुछ तकालिक मुद्दे होते हैं और लहर की लहर एक खाम करती है किससे ज्यादा कु जो वोट फ्लेक्ट करता है वो किसी तरह दुकाव जा रहा है तो सरकारे बंती बड़ बड़ती है लेकिन आप मायवतिक एचित को दर्न दाने कर दें यह तो आशद्बद होगा हम जैसे लोग मूर्ख होंगे या इस तरह की बात करेंगे मायवतिक अपना एक बोट बैंक ह जीत का हार का अंतर लोग देखते हैं और जो राजनेतिक पार्टी है वो भी अपना सभवे करवाती है कि अंतर कितना रहा तो यह एलेक्टन में जो लहर का काम जिसे मोरी लहर और योगी लहर जो चली थी तो एकदम सफारा साफ करती है वो निकल गई और एकदम पूरा किस पी खुद नहीं एजिम कर रही थी कि तीन सफला सीते हैं जाईए जी तिक सरकार बनेगी सब्सक्राइब को मानकर रहे थे कि इस पार वो चल रहा है कि वीजेपी सरकार बनेगी लेकिन हम बोला है कि इसी लिए थोड़ा सा वेटेज आपको जो कर रही है कि वेटेज में समा कि वीजेपी को इससे फरक नहीं पड़ेगा वही समाजवादी पार्टी के मजबूती हुई है गटबंधन हुए है प्लास भीजेपी के सपा के कॉंग्रेस के जितने भी नेथा सपा में शामिल हुए तो उसका कुछ नो कुछ फाइदा होगा तो क्या लगता है कि इसका फाइदा इस चुनाओं में होगा अगर सपा को तो बीजेपी को इसका कॉइदा हallas होगा जी पिछली बास कि इसमें समाजवादी पार्टी का वेटिस दिख रहा है लेकिन हम नकार्दे में बस्पा के अस्तित को असंबब हुआ है ठीक है बस्पा का अपना बोट बैंक 17-18% वो इंटक्ट रहे गई रहेगा थोड़ा बहुत फ्लेक्ट करेगा वो बहुत विलिंग सीट के लिए कि अधिक का जिसको हम लोग करते हैं कि जलिट बोट बैंक है जलिट बोट बैंक तो जलिस हैं वो यदि वो हुए सरकार किसी दूसरे के पक्षम है और तो वो सरकारे में बना बिगाल सकते हैं इसलिए इंपॉर्टें फ्रॉक्तर हो जाते हैं और बाकि 20-25-25-30-25-30-30-5 प कि अधिक करता है तो इसमें निश्चित रूप से जो हम लोगों को प्रुचित हो रहा है मुझे कास्तों से प्रुचित हो रहा है उसमें इड्वांटेज लग रहा है समाज मेरी पाट एंकट बंदन का वो सकता हमें गलत हो जाओं दक्षारी को लेकिन अभी जो देखने को मेरी ला है उसमें निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि बीजेपी जो क्योंकि प्रिशली बार इसलिए था कि उसने बहुत चोटे-चोटे समीच सामाज एक संकुराना खेटे किये थे और उसका पंपर फायदा हुआ था इस बार समाज माती पाट इसमें आगे चल लही है बहुत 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 शुक्रिया हम आज साथ इस चर्चा में डियार साहु जी और राजेंद्र वर्मा जी जुड़े थे राजनीतिक विशलेशक के तौर पे तो दोनों से हमने चर्चा करी इस बार के समीकरण जाने है और समीकरण ये बता रहे है कि कुछ भी हो सकता है क् विकास का मुद्दा भी है स्वास्त है सुरक्षा है कई मुद्दे है जाती भी है धर्म भी है क्योंकि ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़े प्रदेश का चुनाओ है तीन चरण के चुनाओ हो चुके हैं और अभी भी कुछ चरण मचे हैं जो की काफी एहम है खास है जैस प्राइम टिवी प्राइम टिवी सच साहस सरोकार